आधि प्रेंड आज मैं बनाने जा रही हूं इसमें मैंने लिया है आप सेम ले सकते हैं जितना गाजर हूँ उतना बित रूट होना चाहिए लेकिन इसमें धोरा सब बित रूट कम है वो छोटा बित रूट है और दो-तीन गाजर है और हाफ कटुडी मतर है इन सब को इस तरह से काट लें चली सुरू करते हैं इसके लिए चाहिए होगा हमें मस्टर्ड ओयल तेल कर्म हो गया है अब इसमें डालेंगे दो तीन छोटी लाल मिर्च के टुक्रे बीटूर दो तीन मिनट पक जाएगा तब मटड इसमें डालेंगे यह देखने में इकना फुटाग लगता है खाने में भी बहुत तेस्टी लगता है अब इसको दो तीन मिनट के लिए धाक के पकने देते हैं दो तीन मिनट पक गया है अब इसमें डालेंगे मटड आए और इसको अच्छे से चला देंगे इसको पकाएंगे अच्छे से अभी काकी इसको करवावत जो है बिपूर का वह चला जागा इसमें डालेंगे नमक आप स्वादिया नुशाड डालेंगे और इसमें डालेंगे एक चमद टोमेटो केचप तर दिए और जालेंगे जाएंगे बिद्धा अजाएंगे अच्छे से अच्छे लिए अज़्ड पस्ट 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 पस्टाइब एक आप उड़ीं अब इसे पकाना है आप देख सकते हैं कि इसमें कितना साथ तेल छोड़ गया इसमें तेल इसलिए जादा डाले थे कि यह अच्छे से भूने जब यह अच्छे से पकता है तब बहुत अच्छा लगता है खाने में और इसका तेल निकालने का भी मैं बताऊंगी कि कैसे इसका एक्ष्ट रॉयल निकाल देंगे फिर इसमें से अब यह और पकाना है कुछ देल यह पांके है अच्छे से अब इसमें गैस आफ करेंगे और इस तरह से साइड करके आप कोई भी मैंस्तर का धकन ले रहे हैं आप कोई भी छोटा प्लेट लेकर इसमें लगा दें तक इसका एक्ष्ट रॉयल निकल जाएगा और साइज से आप hope you like my recipe then keep watching and keep sharing thank you bye